हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम आपको बताने जा रहे हैं सिंगाड़े को बगैर पानी के कैसे उबालेंगे। मैंने लिए हैं एक किलो सिंगाड़े। एक किलो सिंगाड़े मैंने पानी में दो तीन बार धुल दिए, मल के इनको अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। साफ़ करके मैंने एक डलिया में निकाल लिए हैं। डलिया में निकाल करके इनको थोड़ी देर के लिए रख दिया। अब मैंने डलिया में इस तरीके से देखो रखे हैं ताकि और ये धोना इसलिए ज़रूरी है कि इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चराइज भी आ जाता है, साफ़ भी हो जाते हैं, क्योंकि ये तालाब में होते हैं, इसलिए इनको धुलना ज़रूरी है। और मैंने अब लिया है कुकर, और कुकर मेरा ये है जो तो ये तीन लीटर का है। इसमें एक किलो जो है सिंघाड़े वो आ जाएँगे आराम से, ठीक है। अब इसको मैंने घी लगा करके गार्निश कर लिया है कुकर को अंदर से। अब कुकर को अंदर से गार्निश करने के बाद फिर आप इसमें सिंगाड़े जो आपने धुले हुए डलिया में निकाल लिए हैं, उनको इसमें भर देना है। ये देखो मैंने सिंगाड़े जितने हमारे धुल गए थे, इन सबको इसी में डाल दिया है। जब इस सिंगाड़े इसमें सब भर देंगे, भरने के बाद ये इतना भरना है कि थोड़ा ऊपर भी एक या डेढ़ इंच इसमें जगह बकाया रहे। इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, एक मोटी जो आप किचन में तॉवल यूज़ करते हो, मोटी तॉवल लेनी है और इसको आप पानी में भिगो लीजिए। थोड़ा सा मोटा ही रखना है और इसको अच्छे से निचोड़ लीजिए। निचोड़ने के बाद देखो ये थोड़ी सी ड्राई सी ही रहेगी, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। इस तरीके से आपको निचोड़ के रखना है। ये देखो मैंने निचोड़ दिया है और इनमें थोड़ा मोटा ही डबल, अगर ज़्यादा पतली है तौबल तो आप दो डबल तौबल कर लीजिए। इस तरीके से मैंने इनको डबल कर लिया है। डबल तौबल इसको लगा दिया है जितना मेरा कुकर में डिस्टेंस था या जगह बची हुई थी। और ये देखो मैंने मीडियम, हाई से मीडियम आँच रखी है ताकि कुकर इस पर चढ़ा दें। अब मैंने कुकर इस पर चढ़ा दिया है। कुकर को चढ़ा करके हम अब इसमें गैस बनने तक के लिए इंतज़ार करेंगे। और ये देखो मैंने इस पे कुकर चढ़ा दिया है और जो आँच है, यानी जो गैस की लो है, वो मैंने कितना मीडियम ही रखी है अभी। मीडियम इसलिए रखी जाती है ताकि इसमें गैस आसानी से बनने लगे। अगर स्लो कर देंगे तो इसमें गैस जल्दी नहीं बनेगी। अब मीडियम रखते हैं तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट बाद ही इसमें गैस बनने लगती है। और गैस जब बनने लगेगी, ये देखो मेरी कुकर में गैस बनने लगी है, फिर हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल लो पर कर देंगे। लो इसका कर देंगे ताकि बिल्कुल थोड़ी सी आँच इसमें दिख लगे और धीरे धीरे कम से कम पाँच मिनट तक और पकाना है। आप चलिए ये पकने देते हैं, तब तक हम इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया लाल नमक और उसके साथ काला जो नमक होता है वो लिया है और लाल मिर्च ली है। उसके बाद थोड़ा सा अमचूर पाउडर लिया है। अमचूर पाउडर के साथ में मैंने सादा नमक लिया है। सादा नमक इन चारों चीज़ों को मैंने मिला लिया है। जब ये चारों चीज़ों का मसाला मिक्सचर तैयार हो जाएगा, ये सिंगाड़ों के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। ये टेस्टी लगता है। इसके बाद मैंने जो भी इस मसाले के साथ खाना चाहें वो भी ले सकते हैं। और मैंने थोड़ी टमाटर की और हरी धनिया की चटनी भी तैयार की है। इस तरीके से मैंने ये चटनी तैयार कर ली है। ये चटनी आप टमाटर की जो चटनी है इसे आप खा सकते हैं। ये सिंघाड़ों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरीके से मैंने एक अदरक का टुकड़ा लिया है, नमक लिया है, जीरा लिया है और एक टमाटर और धनिया, क्योंकि इस समय धनिया खूब अच्छी सी आ रही है और खुशबू वाली भी आ रही है, देसी धनिया।
साग तो अपने जो बनाए तो तुरंत का तुरंत हटा के रखते कभी हो गई नहीं।
इसको डालकर मैंने चटनी तैयार कर ली है। जब ये चटनी तैयार कर लेंगे तो ये भी जो है बच्चों को बड़ी अच्छी लगती है सिंगाड़े के साथ। और देखिए मेरी चटनी तैयार हो गई है। चटनी तैयार होने के बाद अब मेरा जो कुकर था वो हल्का सा गैस जब इसमें पाँच दस मिनट और करे, फिर इसको हमने ठंडा करने के लिए रख दिया। दस या पंद्रह मिनट लगे होंगे, ठंडा हो गया लमसम और ढक्कन खोल गया। क्योंकि हमें इसको अपने से नहीं खोलना है, जब इसकी सीटी निकल जाए अपने आप तभी खोलना है। और इस तरीके से मैंने देखो सिंगाड़े एक एक करके कितने बढ़िया मेरे सॉफ्ट सिंघाड़े उबले हुए हैं। इसको अभी हम देखो आपको छील के भी दिखाते हैं कि किस तरीके से हमारे सिंघाड़े इसके निकलना है। हम इस तरीके से पहले तो इनको निकाल के रख लेना है, क्योंकि सिंघाड़े देखो बहुत ज़्यादा गर्म है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इनको छीलें, क्योंकि हाथ में भी गर्म लग सकता है आपके। ये देखिए सिंघाड़ा मैंने छील लिया है, कितना सॉफ्ट और बिल्कुल अच्छा सा उबल के तैयार हो गया है।
ना ना आवाज़ तो दूसरी डाल रहे हो।
इसके बाद हम अभी इसको आपको तोड़ के भी दिखाएँगे सिंघाड़े की कि देखो हमारे सिंघाड़े उबले हैं या नहीं। ये देखो सिंघाड़े हमारे उबल गए हैं। आप चटनी के साथ खाएँ या मसाले के साथ, और मैंने जो भी मसाला, अब ऐसे तरीके से जब सिंघाड़े आप उबालेंगे तो बच्चे भी खा सकते हैं और बड़े भी खा सकते हैं, जिनके दांत ना हो वो भी खा सकते हैं।